2022 में सबसे ज़्यादा चलने वाला बिजनेस का वीडियो हम आपके सामने लेकर हाजिर हो चुके हैं। आज से पहले आपने यूट्यूब पर कई बिजनेस के बारे में वीडियो देखा होगा, लेकिन दोस्तों आपने अभी तक कोई भी बिजनेस शुरू नहीं किया है। तो आज हम आपको एक शानदार बिजनेस बताने वाले हैं जो 2022 में सबसे ज़्यादा चलने वाला बिजनेस है। अगर आप ये बिजनेस करोगे तो आप एक महीने में एक लाख रुपए से पाँच लाख रुपए कमा सकते हैं। आप भी अगर ज़्यादा पैसे कमाना चाहते हैं और ख़ुद का बिजनेस ही स्टार्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों आप ये वीडियो पूरा देखना, आपको पूरी जानकारी मिलेगी इस बिजनेस के बारे में। आपको मार्केटिंग कहाँ करनी है, मार्केटिंग सेल कैसे करनी है, कहाँ से ये चीज़ें खरीदनी है, रॉ मटेरियल कहाँ से आपको ख़रीदना है, आगे मार्केट में आपको पैक करके बेचना है या ऐसे ही सेल करना है, तमाम जानकारी आपको पूरी अपडेट इस वीडियो में मिलेगी। अगर आप खुद का बिजनेस ही स्टार्ट करना है तो कम रुपए में शुरू होने वाला ये बिजनेस है और अच्छे पैसे आप इस बिजनेस के माध्यम से कमा सकते हैं। 2022 में ये सबसे ज़्यादा चलने वाला बिजनेस है। आपने यूट्यूब पर कई वीडियो देखा होगा, कुछ लोग बिजनेस के माध्यम से सक्सेस भी हो चुके हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने जानकारी नहीं ली और ऐसे ही बिजनेस शुरू कर दिया, वो लोग सक्सेस नहीं हुए क्योंकि उनको पता नहीं है कि बिजनेस कैसे किया जाता है और रॉ मटेरियल कहाँ से ख़रीदना है। अगर आप, सबसे ज़रूरी बात है कि आपको माल कहाँ से ख़रीदना है। अगर आप ख़रीद में ही अगर माल महंगा खरीदोगे तो आप मार्केट में बेचोगे कैसे, तो आप पैसे कैसे कमा सकते हैं। तो आज हर लोग पैसा कमाना चाहते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा पैसा है तो आप बड़ा बिजनेस कर सकते हैं। अगर आप कम पैसे लगाकर बिजनेस करना चाहते हैं, छोटे उद्योग करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। पूरी जानकारी इस वीडियो मिलेगी। अगर आप वीडियो पूरा देखोगे तभी आपको जानकारी पूरी मिलेगी। अगर आप वीडियो पूरा नहीं देखोगे तो आप जानकारी पूरी मिलेगी नहीं। फिर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे कर सर आपने जानकारी तो दे दी लेकिन हमारा बिजनेस सक्सेस नहीं हुआ, अच्छा पैसे नहीं कमाए। तो हम जो आप जानकारी देते हैं उनको आप पूरी फॉलो करो, उसके बाद में आप हमें बता सकते हैं। मैं आपको नंबर दूंगा, बिजनेस कैसे करना है, माल कहाँ से खरीदना है, पूरी जानकारी इस वीडियो में।
तो आप लहसुन का बिजनेस करेंगे तो लहसुन के बिजनेस से आप बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हैं। आज इस वीडियो में आपको केवल लहसुन का बिजनेस ही बताने वाला हूं, क्योंकि मैंने सबसे पहले भी आपको बताया था कि अगर आप बिजनेस करोगे तो आप बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों केवल लहसुन के बिजनेस से ही आप अच्छे पैसे कमा सकते हैं। तो लहसुन का आप बिजनेस कैसे करें, आप कहाँ पर कर सकते हैं, कैसे करना है, वही बताना है। तो लहसुन आपको अब किसानों के पास तो बहुत ही कम मात्रा में मिलेगा, क्योंकि ज़्यादातर किसानों ने लहसुन को अब मार्केट के अंदर बेच दिया है। जहाँ पर बड़ा मार्केट होता है वहाँ पर आपको लहसुन बड़े आराम से मिल जाएगा। हो सकता है कि कुछ ऐसे किसान हैं जो माल स्टॉक करते हैं और उसके बाद में अच्छे भाव पर बेचते हैं, तो वो किसान ऐसे हैं काफ़ी, तो उनके पास लहसुन मिल सकता है। तो अगर किसानों के पास है तो बहुत ही अच्छी बात है, तो आपको सस्ता मिलेगा। लहसुन की प्राइस है जो अब मार्केट के अंदर आपने देखा होगा कि अगर आप दुकान से एक किलो लहसुन अगर आप लाने जाओगे तो आपको अस्सी रुपये देने होंगे। कितने रुपये? अस्सी रुपये। अगर यही लहसुन आप किसान से ख़रीदते हैं तो आपको सिर्फ दस रुपये में मिल जाएगा। कितने रुपये में? दस रुपये में आपको लहसुन मिल जाएगा। तो दस रुपये में आप ख़रीद कर आप कितने रुपए में बेच सकते हैं, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कहाँ अस्सी रुपये और कहाँ दस रुपये। अगर यही लहसुन आप मार्केट से ख़रीदते, मान लिया कि आपको किसान के पास लहसुन नहीं मिला है, तो आप जहाँ पर नज़दीक मार्केट है वहाँ पर आप लहसुन की प्राइस का पता कर सकते हैं। बड़ा मार्केट है या छोटा मार्केट है, तो लहसुन का क्या है, आपको होलसेल में ख़रीदना है, क्योंकि मार्केट के अंदर भी कुछ ऐसे व्यापारी होते हैं जो सभी प्रकार के बिजनेस करते हैं, जिसमें उनके पास हर आइटम होता है, वो होलसेल नहीं होता है। उनके पास आपको माल अगर ख़रीदेंगे तो आपको महंगा मिलेगा। केवल लहसुन का ही जो बिजनेस करता है वही होलसेल होता है, तो उनके पास से ही आपको ख़रीदना है। तो हर मार्केट के अंदर दो से तीन ऐसी दुकानें होती है जहां पर होलसेल किया जाता है। बाकी हर दुकान पर आपको लहसुन मिल जाएगा, लेकिन जो लहसुन है वो आपको ज़्यादा पैसे पर मिलेगा। इसके लिए आपको ये देखना है कि सबसे सस्ता कौन दे रहा है और केवल लहसुन का बिजनेस कौन कर रहा है, ये मार्केट के अंदर आपको देखना होगा। आपको एक नहीं, दो नहीं, चार चार मार्केट देखना है, अलग-अलग आपको भाव पता करना है कि कौन से मार्केट में क्या भाव मिलता है। इस मा-, कुछ ऐसे मार्केट होते हैं वहाँ पर होलसेल होता भी नहीं है, सभी के पास मिलता है, एक भी दुकान नहीं होती है, तो आपको सिर्फ होलसेल से ही ख़रीदना है। तो होलसेल से आपको क्या फ़ायदा होगा कि आपके पास मान लिया कि किसान के पास ये लहसुन आपको मिल रहा है दस रुपये में, अगर होलसेल से आप ख़रीदेंगे तो सिर्फ आपको बारह रुपये मिल जाएगा। कितने रुपये में? बारह रुपये में। क्योंकि इन्होंने जब माल स्टॉक किया था उन्होंने पाँच से सात रुपये के बीच में किया था। पाँच रुपये कमा के वो आपको बड़े आराम से दे सकते हैं, क्योंकि लहसुन की अब प्राइस बहुत ही हैवी है और आने वाले एक या दो महीने के अंदर लहसुन के जो भाव है दो सौ रुपये प्रति किलो जा सकते हैं। मैं आपको इस दावे के साथ कहता हूं, क्योंकि लहसुन अब सूखने लग गया है। लहसुन मार्केट के अंदर बहुत ही कम आपको मिल के मिल रहा है, अगर मिल भी रहा है तो ज़्यादा कीमत वसूल रहे हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको पाँच या दस क्विंटल शुरुआत में आपको लहसुन को ख़रीदना है, फिर आपको छोटे-छोटे गाँवों में आपको सेल करना है, एक या दो किलो के हिसाब से आपको बेचना है, एक किलो या दो किलो इसके हिसाब से आपको बेचना है। तो अब आप क्या भाव बेचेंगे? मान लिया कि आपने अगर बीस हज़ार रुपये का अगर लहसुन आपने ख़रीद लिया है, बीस हज़ार रुपये का सिर्फ आपने लहसुन ख़रीदा है, बीस हज़ार रुपये का आपने लहसुन ख़रीदा है, तो ये लहसुन आप अगर एक या दो किलो के हिसाब से बेचोगे तो आप करीबन इनका साठ हज़ार रुपये आप इकट्ठा कर सकते हैं। कितने? साठ हज़ार रुपये करीबन आप तीस रुपये में सेल कर सकते हैं। इसके ऊपर दो रुपये खर्चा भी बैठ जाता है। बारह रुपये में आप खरीदेंगे, तीन रुपये मान लिया कि खर्चा बैठ जाता है, गाड़ी का किराया हो जाता है, आपका भी खर्चा हो जाता है, तीन रुपये काफ़ी होते हैं। तो आप सीधा पंद्रह रुपये एक किलो के हिसाब से कमा सकते हैं। कितने रुपये? पंद्रह रुपये। तो आप अगर इस प्रकार से ये बिज़नेस करोगे, तीस से चालीस, बीस या पच्चीस हज़ार रुपये का आप अगर ख़रीद लेते हैं तो आपको सीधा दुगना फ़ायदा है, दुगना। मान लिया कि आपने पचास हज़ार का लहसुन ख़रीदा और यही पचास हज़ार का लहसुन आप एक लाख रुपए तक बेच सकते हैं। अब आपको क्या करना होगा, इसको बिज़नेस को बढ़ाना है। शुरुआत में आपको पाँच या दस क्विंटल ख़रीदना है, आपको ज़्यादा माल नहीं खरीदना है। धीरे धीरे जैसे डिमांड होती है, एक या दो रुपये आपको महंगा मिलेगा तो आप भी महंगा बेचेंगे। तो इस तरीके से आप जब तक आप अब बसंत ऋतु है, उसके बाद में सर्दियों की ऋतु आ जाएगी, तो करीबन आप ये बिज़नेस आठ महीने कर सकते हैं। तो आप इनको पचास या सौ रुपये तक भी बेच पाएंगे। जब इनकी ज़्यादा डिमांड होगी तो आप एक किलो के भाव से हिसाब से सौ रुपये तक भी बेच सकते हैं। तो अगर हो सकता है कि आप अगर स्टॉक कर लेते हैं बीस या तीस क्विंटल तो आपको बहुत अच्छा फ़ायदा होगा, आप लाखों रुपए कमा सकते हैं, आप हकीकत में कमा सकते हैं। आपको विश्वास नहीं होगा, लेकिन मैं आपको गारंटी और दावे के साथ कहता हूं, आप लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो आप एक लाख रुपए करीबन प्रत्येक महीने कमा सकते हैं। अगर ये बिज़नेस आप करेंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा और शानदार मौका है। अब आपको ये छोटे-छोटे गांवों के अंदर सेल करना है। आपको बेचना कैसे है, आपको यही बेचना है कि तीन किलो के हिसाब से आपको एक बंडल बनाना है। आपको बेचने के लिए स्कीम से ही बेचा जाता है, ऐसा नहीं तीन किलो के सौ रुपये, तीन किलो के सौ रुपये, तीन किलो के सौ रुपये, इस तरह के से आपको गाड़ी पर छोटा माइक लगा के आपको सेलिंग करना है। तो आप हर मार्केट के अंदर जितने भी लोग आएंगे उनको सुनाई देगा और आपके ज़्यादा कस्टमर होंगे, क्योंकि उनको पता है कि मार्केट के अंदर अस्सी से सौ रुपये प्रति किलो मिल रहा है और आप तीन किलो सौ रुपये में दे रहे हैं। तो आप कितने रुपए कमा सकते हैं? दस रुपये ज़्यादा कमा सकते हैं तीन किलो के पीछे। तो प्रत्येक किलो आपने कितना बेचा? तैंतीस रुपये और तैंतीस तीस पैसे के करीबन आपने बेच दिया, तो आपको अट्ठारह रुपये मिलेंगे, सीधा अट्ठारह रुपये। तो आपको बहुत ही अच्छा इसमें फ़ायदा है। आज ये बिज़नेस शुरू कर दीजिए।